क्या आपने कभी पेन से मोबाइल चार्ज किया है? नहीं किया है ना, तब कर लीजिए। एकदम बहुत ही कमाल के टिप्स फ्रेंड्स बताने वाले हैं जो आपका समय पैसा दोनों बचाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिएगा, लास्ट तक वीडियो देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो hello friends, welcome back to my channel Didi ye kaise karu में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स पहला टिप्स है मेरा इस तरह से पिलो कवर कर लेकर। पिलो कवर तो हम सबके घर में होता है और कभी-कभी क्या आता है कुछ पिलो कवर जो होता है वो ख़राब हो जाता है, उसका यूज़ हम नहीं करते हैं या हमारे पास एक्स्ट्रा भी होता है। तो इस पिलो कवर का मैं बहुत ही बढ़िया यूज बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, कोई भी पिलो कवर ले लेना है, ठीक है, और इसको हम इस तरीके से उल्टा कर देंगे। आपको उल्टा कर देना है, कोई भी पुराना हो या इस तरीके से बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनाइजर ये बनने वाला है, बिना सिलाई किए, बिना काटे, बिना छाटे। और, अ, सबसे अच्छी बात ये है कि इसको यूज आप करिए इस तरीके से, और जब भी इस पिलो कवर की ज़रूरत हो तो फिर से आप इसे रीयूज कर सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें कोई भी सिलाई वगैरह नहीं लगाया है, कोई भी कट नहीं लगाया है। तो इस तरीके से हम उल्टा कर देंगे। तो आपने देखा कि जब मैंने उल्टा किया तो जिसके ऊपर वाला पार्ट है वो उधर की तरफ मुड़ गया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस, इसको अच्छे से हम पहले अच्छे से सेट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद अगर आपके पास कोई भी एक्स्ट्रा कपड़े हों, चादर हो या कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ हो, आप इस तरीके से आपकी साड़ियाँ हो तो आप इस तरीके से पिलो कवर में ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और गंदे भी नहीं होंगे इस तरीके से। और इसको आप बहुत तरीके से यूज में ले सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगी। इस तरीके से उस पर रखने के बाद आपको क्या करना है, देखिए इसको जो ये ऊपर का भाग है ना, तो आपको क्या करना है, इसको इसी तरीके से उलट देना है, ठीक है। बहुत अच्छे से ये पूरा चारों तरफ से कवर हो जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो इसमें आप साड़ियाँ भी इस तरीके से रख सकते हैं और जब भी इसका ज़रूरत पड़े तो आप इसको रीयूज कर सकते हैं। तो आपने देखा मैंने किस तरीके से इसको, अ, उल्टा कर दिया है, उसी के ऊपर पलट दिया है, तो बहुत अच्छे से ये कवर हो गया, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आप बहुत सारी चीज़ों को इसमें अलग आपका बेडशीट हो या कुछ भी हो तो इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं, अपने साड़ियों को रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और वीडियो चैनल पे आप पहली बार आए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी यूजफुल वीडियो आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। और ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, किस कंट्री से देख रहे हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से सूटकेस को लेकर। सूटकेस तो हम सभी के पास होता ही है, और क्या होता है कि जब भी हम सूटकेस यूज कर लेते हैं, बाहर से हम आ जाते हैं, तो इसको हमें रखना भी होता है अच्छे से धो के या पोंछ के, ठीक है। तो सूटकेस जब भी हम खरीदते हैं तो उसके साथ इस तरह का कुछ प्लास्टिक मिलता है, कवर मिलता है उसका यूज करने के लिए, उसको दोबारा रखने के लिए ढक के, ताकि वो गंदा ना हो। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये प्लास्टिक फट जाता है, फिर हम इसको कैसे रखें। तो इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे बहुत सारे टिप्स मैंने डाले हुए हैं, उसमें से एक टिप्स मैं आपको ये शेयर करने वाली हूँ। आपके पास इस तरह से जब भी कोई भी पुराना पेटीकोट हो ना तो आप उसको ले लीजिए।
बिना सिलाई किए, बिना काटे, बिना छाटे कुछ भी नहीं करना है। इस तरीके से डोरी को नॉट लगा दीजिए, क्योंकि जब भी आपको इसकी ज़रूरत पड़े पेटीकोट की तो फिर से आप उसको रीयूज कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको छोटा कर दिया है और इसको नीचे से नॉट लगा दिया, ठीक है। अब इसी में हम अपनी सूटकेस को डाल देंगे, बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगा। कोई भी ज़्यादा इसमें आपको तामझाम नहीं करना है, कोई भी अलग से कोई पैसे नहीं खर्च करने हैं, ना ही आपको कुछ खरीदना है। और इस तरीके से रखेंगे ना तो सूटकेस आपका गंदा भी नहीं लगेगा और बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेगा और देखने में भी सुंदर लगेगा और कोई भी अलग से सिलाई नहीं करनी पड़ेगी, आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने क्या किया है कि इसको ऊपर से ना देखिए पूरा एक साथ ही पकड़ में नहीं आ रहा है, क्योंकि मेरा ये जो सूटकेस है ना थोड़ा बड़ा है, ठीक है। तो पेटीकोट को तो मैंने इस तरीके से कर लिया। अब मैं यहाँ पे कोई सिलाई वगैरह नहीं लगाने वाली हूँ। तो अब मैं क्या करूँगी, देखिए इस तरीके से दोनों तरफ इस तरीके से उसका ना चोटी बना दिया मैंने, ठीक है। देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा, इसको फैला देंगे तो बिल्कुल फ्लावर की तरह लगेगा। इसको अच्छे से आप कर लेंगे। तो इसी तरीके से मैं ना दोनों तरफ कर लूँगी। इसको अच्छे से आप दबा दीजिए ताकि अंदर बीच से ओपन ना रहे, ताकि वो गंदा ना हो, ठीक है। और इसको आप सामने भी रखेंगे तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं रहेगा और ना ही पता चलेगा कि आपने इस पर पेटीकोट पहनाया हुआ है। देखिए इस तरीके से तो मैंने दोनों तरफ से रबड़ को लगा दिया है टाइटली। और आप चाहे तो टेप वगैरह भी लगा सकते हैं और या तो स्टेपलर भी कर सकते हैं, तो आपकी मर्ज़ी है टोटली। इस तरीके से देखिए आपको मैं पूरा दिखा देती हूँ। तो बहुत अच्छी टिप्स है, एक बार ट्राई ज़रूर करेगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड्स अगला टिप्स मेरा टिप्स नहीं है, मैंने ये कॉफ़ी बीटर मंगाया था, बहुत ही अच्छा ये वर्क करता है और मुझे बहुत पर्सनली मुझे बहुत पसंद आया, क्योंकि मेरे घर में कॉफ़ी बहुत ज़्यादा यूज करते हैं लोग और मुझे उसका झाग बनाने में बहुत दिक्कत होती है। तो इस तरीके से मैं मिक्सी में चला के या डब्बे में, बहुत वायरल वीडियो चला था झाग बनाने वाला, मैंने भी बहुत सारा ट्राई किया हुआ है। तो सब करते हैं, लेकिन इसमें समय की बचत होगी आपके। मैंने आप देखिए यहाँ पे मैंने ना दूध और कॉफ़ी और चीनी सब डाल लिया है और इसमें कोई भी बैटरी वगैरह नहीं लगाना है। और इसका जो प्राइस है ना वो बिल्कुल ही कम है, कोई भी ज़्यादा महँगा नहीं है। डेढ़ सौ रुपये की है ये, और डेढ़ सौ रुपये तो कहाँ आते हैं कहाँ चले जाते हैं पता भी नहीं चलता है। तो ये मैंने ऑर्डर किया हुआ है। देखिए मैंने इसको बहुत अच्छे से, मतलब कि ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, फटाक से कॉफ़ी में झाग बन गया। तो आप देख सकते हैं। तो बहुत मुझे बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने आपके साथ ये शेयर किया है। आप चाहें तो इसको मंगा सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो चलिए बढ़ते हैं हम अगले टिप्स की तरफ। फिर अगला टिप्स है मेरा इस तरह से चार्जर को लेकर। फ्रेंड्स मोबाइल तो सबके घर में यूज होता ही है और चार्जर भी होता है, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम तब आती है जब इस चार्जर को ऑर्गेनाइज करने की बारी आती है, क्योंकि ये जिसका जिसका मोबाइल रहता है ये क्या होता है स्विच बोर्ड में लटकते रहता है और जब भी इसको हमें कहीं बाहर ले जाना होता है ना तब हमें दिक्कत होती है। इसको हम कितना भी लपेट के रखें वो पर्स में फैल ही जाता है। तो इसका बहुत ही बढ़िया मैं टिप्स बताने वाली हूँ। इस तरह से स्केच पेन तो हम सबके घर में होता है और जब स्केच ख़राब हो जाता है तो उसे हम फेंक देते हैं, तो उसका क्या ही यूज़ करें हम। तो आपको क्या करना है ना, इस तरीके से कटर लेना है जो पेंसिल छीलने वाला है, और जो ये स्केच पेन है ना ऊपर का मैंने उसका रुआ रुआ जो होता है अंदर वाला वो मैंने निकाल दिया। और इस तरीके से आपको कट कर लेना है, ठीक है।
एक बात नोटिस करेंगे, जब भी आप इसको ना छीलें ना तो ऊपर का पार्ट अच्छे से निकाल दीजिए थोड़ा सा ऊपर करके, तब ये नहीं टूटेगा, नहीं तो टूट जाएगा। देखिए बहुत ही बढ़िया ये हमारा स्प्रिंग बन के रेडी हो गया है, ठीक है। अब इसको हमें करना क्या है वो आप देख लीजिए। इस तरीके से पहले आप अपने जो भी चार्जर है उसकी वायर को इस तरीके से आप लपेट लीजिए, अच्छे से ऑर्गेनाइज कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद ये जो वायर है ना, आप इसी में इस तरीके से इसको फंसाते जाइए, ठीक है। तो आप देखिए बहुत ही अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाएगा और इसको आप कहीं भी ले जाएंगे बहुत अच्छे से ये जाएगा और कम जगह लेगा, स्पेस ज़्यादा नहीं लेगा और फैलेगा भी नहीं। और डायरेक्ट अगर छोटी जगह है ना तो वहाँ पे भी आप इसको अच्छे से चार्ज कर सकते हैं बिना इसको ओपन किए। तो बहुत अच्छे से ये सेफली सिक्योर हो जाता है। देखिए इस तरीके से बहुत अच्छा लगता है, देखने में भी अच्छा लगता है। तो इस तरीके से आप अपने पर्स में भी इसको बहुत आसानी से ले जा सकते हैं, बिल्कुल भी फैलेगा नहीं इधर उधर। और आपको चार्ज भी करना है तो इसी में मोबाइल फंसा के भी आप चार्ज कर सकते हैं। ट्रेन वगैरह में ज़्यादा लंबा खींचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आई होप आप लोग को ये टिप्स पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से आपको लेना है कंघी, कोई भी कंघी ले लेना है जो आप यूज़ नहीं करते हैं वो भी आप ले सकते हैं, ठीक है। पुरानी कंघी भी ले सकते हैं, यहाँ मैं आपको दिखा देती हूँ। उसके बाद हमें लेना है ब्लेड, ठीक है। अब इस ब्लेड को इस तरीके से ऑर्गेनाइज करना है, कंघी पे लगाना है, ठीक है। अब इसको लगाने के लिए मतलब लगाना है मतलब कि चिपकाना है, और इसके लिए आप यहाँ पे फेविक्विक का इस्तेमाल कर सकते हैं, ग्लूगन का इस्तेमाल कर सकते हैं या डबल साइडेड टेप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको डबल साइडेड टेप से करके बता देती हूँ। देखिए तो इस तरीके से मैंने डबल साइडेड टेप को लगा दिया है। अब इसके ऊपर का भाग हम निकाल देते हैं, जो पेपर होता है उस पर हम इस ब्लेड को चिपका देंगे, ठीक है। इसको चिपकाने के बाद ये हमारा बहुत ही बढ़िया टूल बनके रेडी हो गया है। अब इसको यूज कहाँ करना है, कैसे करना है, चलिए मैं आपको वो बता देती हूँ। फ्रेंड इस तरह से कभी भी हम कोई भी सामान में जब टेप लगाते हैं तो लगाने के बाद किसी न किसी चीज़ का यूज हम ज़रूर करते हैं। कैंची का यूज करते हैं, ब्लेड का यूज करते हैं इसको कट करने के लिए। तो आप इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल भी हाथ में नहीं लगेगा। इस तरीके से आपको ब्लेड से कंघी में डालिए इस तरीके से और आप उसको बहुत ही आसानी से कट कर सकते हैं। मैं आपको एक बार और करके दिखा देती हूँ। देखिए इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से ब्लेड से ना कट कर सकते हैं। आपको हाथ से ब्लेड पकड़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस टूल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी टिप्स है फ्रेंड्स, एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और प्लीज़ आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए बढ़ते हैं हम अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स अगला टिप्स है मेरा इस तरह से दरवाजे को लेकर। कभी कभी क्या होता है कि जब भी मौसम चेंज होता है ना तो दरवाज़ों में ना जो उसकी कुंडी होती है या इस तरीके से जो उसका जोड़ होता है ना उसमें ना कर कर की आवाज़ आने लगती है। जब भी उसको आपने आप नोटिस करिएगा, जब भी इसको ओपन करेंगे या क्लोज करेंगे ना तो उसमें ना आवाज़ आती है, चर चर की आवाज़ आती है जो बहुत ही गंदी लगती है। तो इस प्रॉब्लम का हल मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही आसान टिप्स है, कोई भी पैसे अलग से कोई खर्च नहीं करने पड़ेंगे फ्रेंड्स। साबुन तो हम सब यूज करते हैं और उसका लास्ट में कुछ टुकड़ा बच ही जाता है जो इधर उधर वेस्ट हो जाता है।
इसके भी बहुत सारे टिप्स मैंने अपने चैनल पे वीडियो अपलोड किया, आप जाके एक बार ज़रूर देखिएगा। आपको क्या करना है ना, यहाँ मेरे पास टुकड़ा भी नहीं था तो मैंने साबुन ले लिया है। आपके पास जो टुकड़ा हो ना इस तरीके से साबुन का, तो उस पर इस तरीके से आप लगा दीजिए, ठीक है। अच्छे से दोनों साइड में लगा दीजिए, इधर भी लगा दीजिए और उसके बैक साइड में भी लगा दीजिए। तो आप नोटिस करेंगे ना, साबुन लगाने के बाद जो ना ये आवाज़ ना बिल्कुल गायब हो जाएगी, बहुत ही स्मूथ ये बंद होगा और ओपन होगा ये। तो इस तरीके से आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एक साबुन के हेल्प से आप इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए बढ़ते हैं हम अगले टिप्स की तरफ। फ्रेंड्स, अगला टिप्स है मेरा इस तरह से बॉक्स को लेकर। इस तरह से बॉक्स तो हम सबके पास ज़रूर से होते हैं। जब भी हम कोई ऑनलाइन सामान मंगाते हैं या कुछ मार्केट से शूज़ वगैरह ख़रीदते हैं तो उसके साथ ऐसा बॉक्स मिल ही जाता है जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है, फेंकने का बिल्कुल भी मन नहीं होता है। तो इसको आप मल्टीपर्पज़ तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप इसे अपने ड्रेसिंग एरिया पे यूज़ कर सकते हैं, अपने पेन पेंसिल, बच्चे भी पेन पेंसिल रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ड्रेसिंग एरिया पे आप इसमें क्रीम पाउडर, नेल पेंट वगैरह कुछ भी रख सकते हैं। लेकिन मैं आज इसका बहुत ही अलग तरीके से यूज़ बताने वाली हूँ जो आपको काफ़ी पसंद आएगा, बेहद पसंद आएगा। तो इस टिप्स को एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुझे सपोर्ट करिएगा। फ्रेंड देखिए क्या करना है, जब भी हम सब्जी वगैरह काटते हैं, चॉपर से काटते हैं, तो आपको क्या करना है ना कि इस तरीके से चॉपर के नीचे जो इसका एक हिस्सा है ना, जो बंद करने वाला है कैप, उसका इस तरीके से उसमें दबा दीजिए, ठीक है। और जब भी आप चॉपर पे कुछ भी काटते हैं ना तो आपको बार बार इधर उधर हटाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस तरीके से उस डब्बे में डाल दीजिए। देखिए कितनी आसानी से जो भी आपको सब्जियां काटनी है आराम से काटिए और उसका जो छिलका है, जो उसका कतर है, इस तरीके से डब्बे में डाल दीजिए। बार बार आपको झुकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ्रेंड्स, आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।